गुट मॉर्णिंग एश्टुडेंट मैं बीडवलकुमार आप सभी को अपने यूट्वीब चैनल पे स्वागत करता हूं आप सभी आज संस्कृत क्लास 10 के संस्कृत के विश्टाइ को देखने वाले हैं जैसे कि आपनों मेरे पीछे देख रहे हैं कि आज हम लोग चोठी पार्ट को पढ़ने वाले हैं क्लास 10 के संस्कृत के चोठे पार्ट को पढ़ने वाले हैं तो आप सभी यहां पर असलो के अर्थ को देखेंगे इस पार्ट के प्रशन उत्तर को देखेंगे जो इस एक्जाम में यानि विहार बोर्ड की फाइनल एक्जाम में बहुत ही महत्वपन वुमिकारी बाता है तो इसको पढ़ने से पहले मैं आप सबसे आगड़ा करूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पे नहे हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें तो आए हम आप लोगों को इसका उचारण दिखाते हैं देखिए का द्यान से आपे उचारण करेंगे निले, निलित्पद, दल, स्यामा, विज्यांकम, जानता, ब्रिथेव, दन, दीना, प्रोक्ता, सर्वसूकला, सर्वसती आप लोगों को मैं बता दूँ कि चतुर्थ पाद में चतुर्थ पाद जो है इसमें संस्क्रित, साहित्य, लेखिका में एक असलोक है जो बहुत ही पोटेंट है उसी को मैं मिनिंग कराने वाला हूँ यार्थ बताने वाला हूँ तो इसका उचारण फिर से देख लिजिए निलेतपल, दल, स्यामा, बिजायांकाम, जानता, ब्रिथयू, डंडिना, प्रोक्ता, सर्वसूकला, सर्वसती इसको बार-बार उचारण करके आप इसे याद कर लें आए इसकी अर्थ को देखते हैं तो आए लोग हम इसकी अर्थ को बताएं आप लोगों दिए यहाँ पिकाड़ा है कि निलेतपल, दल, स्यामाम, बिजायांकाम, जानता, ब्रिथयू, डंडिना, प्रोक्ता, सर्वसूकला, सर्वसती इसका अर्थ होगा कि निले कमल के समान, स्यामवर्न की बिजायांका को ना जानते हुए सर्वसती को सर्व, सुकला, डंडि, द्वारा, बियर्थ ही कहा गया है यानि कि इसका साप साप एकड़ां सटीक अर्थ ही है और आप लोग इसको कोपी में नोट कर लिजे और बार बार लिगकर पढ़कर इसे त्यार कर लिए तो अब हम लोग इसके आगे इसके प्रशनुत्तर को देखने वाले हैं तो अब लूब देखेंगे इस पार्ट से जो भी पॉटेंट प्रशन है उसका गड़ेंगे तो आप लोब देखिए पहला प्रशन है भी पुलं कीम अस्धी तो इसका उतर है भी पुलं सांस्कृत साहिते अस्दी दूसरा प्रश्ण है बीपुलम संस्कृत साहित्य के समवर्धितम तो यहां इसका उत्तर होगा बीपुलम संस्कृत साहित्य के समवर्धितम इसको फिर से देख लिजे बीपुलम संस्कृत साहित्य के समवर्धितम तो तीसरा प्रश्ण है आपनों का काब्या नाम रचने सरक्षने चो का दतावधान काब्या रचना की कौन सरक्षन किया है और किसने लिया है न जी तो एंसर हो गया काब्या नाम रचने सरक्षने चो पूरुसा दतावधान ओके अगला प्रश्णे गड़ देवी कीम महा काब्यम और चड़त और अच्यत इसका एंसर होगा गड़ देवी विजया घटना मा स्रियत्या और रच्यत तो इस तरह से हम लोग इसकी चार इंपूर्टेंट प्रश्णों को देखें आप लोग इसे नोट कर लिजी अपने कोंपी में और नोट करने के बाद इसे बार बार दोड़ा कर त्यार कर लिजें तो इस पार्ट में जैसे संस्कृत साहित लेकिका में हम लोगों ने एक असलोग को किया और इसमें जो प्रश्ण बनाता है मुझे सबसे इंपूर्टेंट लगता है वी पूलां कीम अस्ती इ इंपूर्टेंट है तो इस वीडियो में यारी कि इस क्लास में हम लोग इतना ही देखेंगे और नेक्स्ट क्लास में इसके सिस प्रश्णों को में इकड़ाओंगा ठीक है तो इस तरह से लगतार हमारे संस्कृत के क्लास चलते रहेंगे और आपको क्लास 10 के कॉम्प्लीट दस के जितने भी संस्कृत के प्रश्ण उत्तर हैं पार्टों के सारे आपको एक के बाद एक के बाद सारे क्लास में मिलने वाले हैं तो इसी तरह से आप लोग हमारे वीडियो को देखते रहें और लाइक करें यदि आप हमारे चाइनल पर हैं तो प्लीज इसे का गनित का इंगलीज का हिंदी का संस्क्रीट का अगर ऐसे इंपोर्टेंट वीडियो को अन्य देखना है तो आप मेरे डिस्क्रिप्सन बक्स को देख में जाए और देखिए अन्य सारे वीडियो आपको मिलेंगे धन्यवाद